सब्सक्राइब करें होमेड कि राप्टिंग को और नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें हेलो फ्रेंज होम्मेड किराप्टिंग में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपको फ्रीज का कबर बनाना बताऊंगी कैसे बनाते हैं यह मैंने 4 colors की only है और यह मैंने 6 number का क्रोशिया लिया है इस क्रोशिया से मैं आपको बुन्ना बताऊंगे तरह सबसे पहले मैं यह blue color की only लेती हूं इस तरह से मैं यह ring बनाती हूं देखे इस तरह से और रिंग बनाने के बाद मैं इसमें 4 की चेन बनाऊंगी 1,2,3 और यह 4 4 की चेन बनाने के बाद मैं इसमें डबल क्रोशे डालूँगी देखे इस तरह से यह मैंने डबल क्रोशे डाल दी है फिर मैं वन चेन लोगी और वन चेन लेने के बाद फिर मैं डबल क्रोशिय डालूँगी देखे इसी तरह से मैं ये 12 डबल क्रोशिय डालूँगी इस रिंग में फिर वन चेन और फिर डबल क्रोशिय कि इसी तरह से ही ए पूरी डिंग में बनाना है तेकिये मैंने इसमें 12 डबल क्रोशिया डाल दिये हैं अब मैं इस रिंग को टाइट करूँगी इस तरह से लेखिए देखिए इस रिकों मैंने टाइट कर दिया है डाइट करने के बाद यह जो मैंने फोर की चेन बनाए थी इसी में ही डाल पर जोड़ना है कि इस तरह से मैंने इसको यह जोड़ दिया है कि यह मैं फ्लॉबर बना रही हूं अब मैं इसमें वाइट कलर क्यूल लगाऊंगे देखिए अब इसमें मैं यह वाइट कलर क्यूल लगाती हूं कि कि आज़ इसतरी में देखिए मैं बट आ दी ओने इसिंगल क्रोशिया बंदी है फिर बमट चया और फिर ए फिर वन चेन और फिर सिंगल क्रोशिया पूरे इसमें रिंग में इसी तरह से ये सिंगल क्रोशिया बुनना है वाइड कलर से देखे इस तरह से पूरे सिंगल क्रोशिया बुनना के बाद इसको इस तरह से जोड़ना है कर दो इसको मैं कट कर देती हूं वाइड कलर की मूल को अधर से भी कट कर देता हूं अजय कर दो देखे प्रीड कलर की मूल लगाती हूं देखे इस तरह से सबसे पहले मैं यह थ्री की चेन बनाऊंगी वन टू थ्री की चेन बनाने के बाद इसमें मैं डेबल क्रोश्य डालूंगी बनाओंगी इस तरह से पूरा नहीं बनना है अब इनको फूर होगा है बन्टो थ्री फोर अब एक साथ इनको निकाल रहा है और फिल यह मन टूटो यह मैंने टू की चेन डाल दी है फिर अगले में डबल क्रोशिय डालना है इस तरह सो डबल क्रोशियों को हाप बुलना है फिर डबल क्रोशिय डालना है तू और यह थ्री और यह फॉर अब इसको एक साथ बुलना है इस तरह से तू की चेन फिर अगले में इस तरह से बनाना है आए उर बुलना है पूरी रिंग में इसी तरह से बनाना है ये फ्लॉबर लीव देखिए मैंने इस तरह से ये फ्लॉबर लीव डालती है इसमें फ्लॉबर बनारी इस तरह से में ये मैंने को इस तरह से एक साथ निकाल रही हूँ और फिर टोकी चेन और फिर मैं इसमें जोड़ दूँगा यह जो मैंने शुरू में थ्रीकी चेन मनाई थी इसमें ही डाल कर इसको जोड़ना है इस तरह इसको देखिए इसको मैं इस तरह से एक सब्सक्राइब देखिए अब मैं इसमें ग्रीन कलर लगाती हूँ सबसे पहले मैं यह तरी की चेन बनाऊंगी वन टू थी फिर इसमें डबल क्रोशे डालूंगी देखिए यह मैंने थिरी डबल क्रोशे डाप दिया है तब फिर मैं बन चैन लोगी और फिर थिरी डबल क्रोशिया फिर बन चैन फिर अगले में मैं शिक्स डबल क्रोशे डालूंगी वन टू और यह थिरी फिर मैं टू की चैन लोगी और फिर इसमें ही तरी डबल क्रोशे डालूं और ये थिरी देखे इस तरह से मैंने ये देखे इसमें मैंने ये इस डबल क्रोशिय डाल दिये हैं फिर बंचेंड और फिर त्री डबल क्रोशिय फिर बंचेंड और फिर थिरी डबल क्रोशिय डालू ही मैं त्री डबल क्रोशिय फिर टूकी चेंड फिर थिरी डबल क्रोशिय टूटल हो जाएंगे ये शिक्स डबल क्रोशिय देखे इस डाल दिये हैं फिर बंचेंड अब बंचेंड और फिर थिरी डबल क्रोशिय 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 बंचेंड और फिर लिए भंट जेन वर फिड़ी शिक्स डंबल क्रोशियर बॉच्यर फिड डंबल क्रोशियर फिड़ी जेन फिर डंबल क्रोश्यर विड़ी पर डालने.. इसलिधी डिंग सेएissions सिक्स डबल क्रोशिय में ने टाप दिये है, फिर बंचेर, त्री डबल क्रोशिय है, त्री डबल क्रोशिय में डालना है, फिर बंचेर, फिर बंचेर, त्री डबल क्रोशिय में डालना है, त्री डबल क्रोशिय में डालना है, फिर बंचेर, फिर दाप क्रोशिय है, आहे före में 4 जगे मैंने 6 डॉवब करोशे डॉशे udah के अब और कुछ जगे मैंने 3 डॉबर करोशे डॉशे डॉशे इसी तरह सेसे में दूसरी लाइन भी बनाओंगी अब मैंने इसमें दूसरी लाइन भी अब बना रही है अब इसको ये मैं बंद करते हूं यहां से वन चैन लेकर अब ये फ्लॉवर कम्प्लीट हो गया है जोड़ जोड़ गई है इस तरह से मैंने चैन जोड़ गई है अब मैं इस अब आपस में जोड़ती हूं इस तरह से ये फ्लॉवर जोड़ गई है फ्रीज कवर बनेगा अब देखिए आपस में इनको जोडती हूँ देखिए मैंने डबल क्रोशे डाल दिये हैं मैंने दूसरी लाइंग पूरी नहीं बुनी है इस तरह से 3 double crochet अब मैं ये फ्लॉवर लेती हूं इस तरह से जोड़ती हूं देखिए लेने के बाद फिर मैं ये वन चैन फिर इसमें ही इसमें ये फ्लॉवर ड़ग इसमें ही फिर मैं 3 double crochet डालूंगी देखिए 2 और ये 3 देखिए इस तरह से ये जोड़ गया है इस तरह से जोड़ना है फिर बाद चैन फिर इसमें double crochet डालना है देखिए 3 देखिए 3 double crochet डालने के बाद फिर मैं इसको ये single crochet लेकर बनूंगी इस तरह से फिर बन चैन फिर अगले में 3 double crochet है इसको जोड़त हुए इस सिंगल क्रोशे लेकर गुना है फिर बन चैन फिर डबल क्रोशे लेते हुए इसमें गुना है फिर इसमें ये लूँगी इधर से दूसरे बाले को जोड़ूँगी और फिर इस तरह से ये शिंगल क्रोशिया फिर बन चैन और फिर इसमें डालूँगी इधर सिक्स डबल क्रोशिया पहले डालूँगी थिरी डबल क्रोशिया ये मैंने जोड़ दिया है अब मैं पूरा इस तरह से बनूंगी अब यह जोड़ने के बाल पंचेन और फिर यह त्री डबर प्रोशेन कर दो कर दो से बू़ने के बाल देखिए अब में इसको जोड़ती हूँ देखिए इस तरह से ये दोनों फ्लॉबर मैंने जोड़ दिये हैं बाकी फ्लॉबर में इसी तरह से ही जोड़ूँगी देखिए अब मैं इस मैं इसमें तीसरा फ्लॉबर जोड़ती हूँ अब मैंने इसमें तरी डबल ग्रोशे डाल दियें हैं तरह से ये जोड़ दिया है और फिर बन चेंड और पिर इसमें ये तरी डबल क्रोशे इस तरह से, फिर सिंगल क्रोशे लेते वे जोनना है, फिर बंचे, और फिर थ्री डबल क्रोशे, फिर सिंगल क्रोशे लेकर बुरना, इस तरह से, फिर बंचे, और फिर इसमें त्री डबल क्रोशे, कर रही ज्याओ objective है, उर बंचे, पो खर्फ़ाई, पिर में चेंगल झाओब क्रोशे, आपको koahahahswाल अनपल क्रोशे, इसमयक कि जदे जर गवे बंचे, ट्री दोल क्रोशे ,। तरह से, बंचें ट्री घraft रुटम, पिर्फली बबरश्या पैल पिर देवर प्रोश्या 1 chain then finish three double knives 1 2 3 देकि डेस्ट था सिय जोपता हो रहा है देकि डेस्ट था सिय 1 chain then 3 double knives इस तरह से यह यहां तक बुरूंगी में देखिए अब मैंने यहां तक बुर लिया है अब इसको में जोड़ती हूं इस तरह से देखिए यह मैंने में जोड़ती है यह फ्लॉवर जोड़ती है हैं अब मैं एक फ्लॉवर और जोड़ दो होँ देखिए अब attention directing जोडती हूं यह मैंने एक लाइन बना बना रहा हुआ धिर दो है जोड़ना है जोड़ें गया है बंचेंट पीद प consultants अला तकर हैं तो इसिए जसे संगल क्रोशक बंचेंट अलोडें जलते हुए थिक बाखे प्र सघल और क'. को अब बार ने तो को यह तिरी देखिए को यह मैंने जोड़ दिया इसको जोनने के बाद सो तरह से सिंगल प्रोशय लेते हुए जोनती हूं तरह से सिंगल प्रोशय लेली बैद फिर इसमें जोनना है इसमें थ्री डावल क्रोशय लेकर जोनना है कि अगले में इसको जोड़ना इस तरह से सिंगल प्रोशे लेते हुए फिर बंचेन अगले में इसको जोड़ना इस तरह से क्वीटूर रड़नी इसको को जोगना इसको जोड़ना इसको जोप्रोशे लेते हैं ते स Brush Here इस में इसको जोड़ना को जोड़ना इसको जोड़ना इस तरह से स्कूल शेया इस rendered покупंचेन इस कोकि जोड़ना इस तरह से कि अधिर डाबल ग्रोशे हैं कि अधिरी अधिर जोड़ना है कि इस तरह चेंग अधिर बच्चेंग इसे पर फिर ये थी डाबल ग्रोशे अधिर ने चार फ्लावर को जोड़ लिया है इस तरह से जोड़कर आवे हैं फ्लावर अधिर इस तरह से जोड़ा इसको शिवर क्रोशे के साथ फिर बंचेंग इस तरह से जोड़ा है अधिर ने चार फ्लावर चोड़ दिये हैं अब यह लाइन भी यहां पर मैं कम्प्रीट कर लूँगी इसी तरह से यह सारे फ्लावर चोड़ने हैं देखिए अब मैंने यह जोड़ देती हूं पहराट एंभे जोड़ देती हूं दो प got fait फोर फ्लावर जोड़ दिये हैं फी देखिए 100 वान मैंने भी मैंने यह जोड़़ जूड़ दिये हैयां ओक है अगर्दर सारे फ्लावर यह सिद्ल्यूर मैं आयो के तरह से जुड़ंगे यह ते देखें मैं यह लास्ट वाला फ्लॉबर जोड रही हूं इस तरह से बोर्डर बनाती हूं ते लेखें अम्मेश कर दिए मैंने फ्लॉबर को जोड़ दिया है अब यह इस तरह से आ गया है अब मैं इसका बॉर्डर बनाती हूँ देखिए अब मैं इसका यहां से बॉर्डर बनाती हूँ साइड से कवर का, फ्रीज कवर का सबसे पहले मैं थिरी की चेन बनाओंगी मैंने थिरी की चेन बना ली है अब इसमें मैं एट नवल क्रोशे डालूंगी कि दूसे हैं से कवर कर्दाए चेन लुग का कि अब बनाओंगे कर दो देखिए मैंने इसमें ये 8 डवर क्षे डाल दीए है और मैं बंचे लगी वर चयर लेने के बाद इसमें में इस तरह से देखिए मैं इस सिंगल क्रोशे डालती है फिर आग 거야 में बंचैन, फिर में बंचैन लोंगी और फिर में 8 डबल क्रोश्य डालोंगे में बंचैन लोंगी और फिर अगले में सिंगल क्रोश्य डालोंगे इस तरह से फिर में बंचैन और फिर 8 डबल क्रोश्य डालोंगे कि आपिर स्थस्ट साथ पह एतशोप्स, टोच wish दो बंचैन बंचैन आपिर तरह性 बंचैनल क्रोश्य बंचैना, उन तरही क söylenक बंचैन कि यंचैन बंचैन स्बस्करोफव में बंचैन इस तरह से ही पूरा बोडर बनाना है एट डबल क्रोशिया के साथ बन चैन और फिर यह सिंगल क्रोशिया फिर बन चैन और फिर मैं इसको यहां पर बंद कर दूँगी यह वैने जो थिरी की चेन बनाई थी इसमें ही डालकर इसको वंद करना है जोडना है इसको वोडर को देखिए अब मैंने यह बोडर जोड दिया है और यह बोडर भी अब कंप्लीट हो गया है इस तरह से आगया है यह बोडर और ये फ्रीज कवर भी अब मैंने कम्प्रीट कर लिया है बॉर्डर के साथ ही देखिए ये फ्रीज कवर बहुत ही सुन्दर लग रहा है अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को भी आप सस्प्राइब करें थैंक य अआज बूजर बूझा जब मुझा पनाएब साथ ही करें तो आपको सस्प्राइब करें इसे दुटक्र तो को दो देखिए गगर गाज़ है बु़ के शुछने करें खेंदाब लुता नहैं जा झापको दो पह शुछने कंवां सकत्ती है झाल झाल